हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेकर है मैं मनोविकार सेक्स रोग सम्मोहन वेसनमुक्ति तग्या हूँ अभी मैं आपको बताने वाला हूँ एक डिप्रेशन के के स्टेडी के बाद डिप्रेशन के के स्टेडी है उसके बारे में बताऊंगा अभी मेरे पास में एक वेक्टी आया था उसका उसकी उमर अंदाज पचास साल की होंगी और पिछले दो साल से उसको तकलीव हो रहे थी तकलीव कुन सी हो रहे थी कि अचानक उसने काम करना बंद कर दिया कहीं सर्विस कराता हो घुश छोड़ दिया राजनामा innovate disorder साहट बीजिनेस कराता बंद कर दिया को काम करने यह च्छाक उसकी होगे काम करना ही नहीं को इच्छा नहीं और बहार जाने की कोई काम करना कोई पैसा यक्षा नहीं हो रहे उसकी सुबह जल्दी उठ जाना करीब करीब चार बजे साड़े-चार बजल जल्दी उठ जाना रात को लेट सोना और सुबह उठने के बाद में उठे उसको ऐसा लगता है कि बहुत दुखी है बहुत निराश है उदास है फिर जैसा दिन बढ़ते जाता है वैसा वैसा उसको थोड़ा थोड़ा अच्छा लगता है खाने की इच्छा ने वजन कम हो गया करीब-करीब 15 किलो और कभी-कभी अपने मंजी बातचीत करना ऐसा लगते कि लोगों से बात कर रहा है मगर एक्च्छी पागलपन का नहीं था हो अच्छा है काफी सारे मनुविकार तक्गे का उसने इलाश किया बहुत महेंगी-महेंगी दवाई खा रहा है और उसका इलाश तो कोई वह थीक नहीं हो रहा है वह रहा कि वेक्टेस का देख लिए कि डाइबएटीस है क्या थाइरड की बीमारी है क्या ब्लेड प्रेशर ए क्या मतलब बाकि कुछ भी बीमारी उसको नहीं है सब तब बिल्कुल मतलब सेटी स्कैन या पुरे खुन की सब कर लिया और उनको कुछ मिलने रहा कोई डॉक्टर हो मनोविकार तगे का एलाग चलू है और वहां उनने मेरे को बताया कि आप देखिए आप कुछ कर सकते कि इसमें अब सब दबाई उसको दे चुके थे एंटी डिप्रेशन की दबाई उसको अलग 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 तरी की पिछले दो साल में उसको दे चुके है अब मेरे पास में कुछ बचानी देने के लिए तो मिने उनको यह सजेस्ट किया कि आपको इलेक्ट्रिक करन्वल्जिव थेरेपी म आपट्रिट्मेंट गरने को क्योंकि बाकी कोई चाहरा नहीं था और हमने उनको एक दीनाड एक दीनाड एक दीनाड उसको 8 ECT मैंने दिये और वो completely पूरा अच्छा हो गया completely normal में लग उसका जो mental imbalance हो गया था ब्रेन में जो chemical locha जो हम गुलते है chemistry उसकी जो imbalance हो गई थी वो दवाई से ठीक नहीं हो रही थी और electric shock देने के बाद में पूरी ठीक हो गई एक दम नॉर्मल हो गया उसके रिस्तारे उनको पी ताजूब लगा कि ऐसा कैसा हो सकता है दो साल से हम परेशान है दो साल से घर मे बेड़ के उपर लेटा हुआ है कोई काम नहीं करता है कहीं आना नहीं जाना नहीं शादी में नहीं कोई कोई बीमारे तो महां जाना नहीं कोई काम का नहीं रहा दो साल हमने सफर किया और अभी यह 15 दिन में कितना अच्छा कैसे हो सकता है मरो हो सकता है क्योंकि ओंपर ऐसी depression की फिर से आ सकती है यहां फिर वो मैनिया में जा सकता है मतलब उनमा या हरशवाई में जा सकता है तो depression के लिए बहुते निँए कैसे यहां मेरे पास में आके क्या-kै मैंसीर करना एंगला psychotherapy को इसी देना है कितने बार आने का है इसमें होता गया है कि उसको psychological support करना जुरूरी है होता गया है कि 50 साल के बाद में उसको लगता है कि अभी बीमारी हो जाएंगी क्या कोई बड़ी बीमारी आजाएंगी या कोई cancer हो जाएंगा डाइबेडिस हो जाएंगा या कि बिजनेस में लास हो जाता है बच्चे घर से निकल जाते है पढ़ाई के लिए लड़की शाजी शुदा हो की निकल जाती है तो उसको अकेला पन लगता है और इसमें कोई बड़ा हाथसा हो गया तो फिर और जल्दी डिप्रेशन आ जाता है तो यह सब लोगों का मतलब यह सब जो बाते हैं इसका सामना कैसे करना खुद को पावर्फुल कैसे बलाना उसके लिए साइकोथरेपी की जरौत है मांसुब चार की तो उसके लिए मैंने उसको सेजेस किया अभी वह फिलाल मेरे पास में आ रहा है साइकोथरेपी चालू है और कंप्लिटली नॉर्मल है उसको भी लगता है कि मैंने नोगरी क्यों छोड़ दिया राजी नामा क्यों दे दिया अ सब्सक्राइब करो आपके परिशिट जो होंगी इसा डिप्रेशन का प्राबले होंगा उनको यह बताओ कि वैसी इलाज हो सकता है और इसका इलाज करो ताकि आप मतलब मेंटल हेल्फ फर आल जो हमारा मिशन है सबके लिए मानसीख स्वास्त है एडिक्शन फ्री इंडिया कभी वैसन मुक्त भारत और जो भी नॉर्मल लोग है उनको कैसा हम पावर्फुल बनाएंगे कैसा उनको सक्षम बनाएंगे उसके लिए हमारे जो कारक्राम चलू है उसमें आपका हाथ लग जाएगा उसमें आपका सपोर्ट हो जाएगा सो जरूरी वीडियो शेयर थाएगा थैंक यू बरी मुच